Hello everyone, आज मार्केट जाते समय मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जो मैंने उम्मीद ही नहीं की थी कि मेरे साथ कुछ ऐसा होगा और आप अभी स्कूटी देख के समझ ही गए हैं कि अब मैं किस चीज़ की बात करने वाला हूँ। जी हाँ, ये जो साइड पैनल का क्रोम गार्निश होता है ये मेरी गाड़ी से ऑटोमेटिकली फेल डाउन हो गया। अब नसीब अच्छा था मेरा, वो ये था कि ये जो साइड में आपका जो प्रोटेक्शन गार्ड जा रहा है ये इसमें जाके फंस गया। और कहाँ है मेरा क्रोम गार्निश, वो है ये। क्या हुआ था, ये जस्ट ऐसे लगा हुआ था और लगे होने के बाद क्या था, ये ऑटोमेटिकली ये गिर के इसमें फंस गया। अब जब फंस गया तो मुझे लग रहा था कि ये मेरा जो है ये लूज़ हो गया, जबकि मैं ध्यान से देखा तो ये सड़क के जो है ये नीचे आ चुका था, ये जो क्रोम गार्निश है ये सड़क के नीचे आ चुका था। अब प्रॉब्लम क्या है कि मैं आपको लो-, आप लोगों को बहुत पहले से बता चुका हूँ कि मैं जो गाड़ी परचेज़ किया था वो बहुत ही मेरे को लगा कि वो डिफेक्टिव पीस है, क्योंकि ये सब जो क्रोम गार्निश वगैरह ये सब टूटा हुआ ही आया है, फ्रंट में नट नहीं है, कभी कुछ नहीं है, कभी कुछ नहीं है, गाड़ी बहुत प्रॉब्लम कर रही है, ठीक है ना मेरे साथ। तो मैंने आपको ऑलरेडी सारी चीज़ें बता के रखी है। अब हुआ क्या था कि ऑलरेडी जो ये मेरी गाड़ी का जो क्रोम गार्निश वाला था ये ऑटोमेटिक पहले से ही मतलब टूटा हुआ था, इसका जो लॉक वगैरह टूटे हुए थे। तो क्या किया था मैंने कि ये रबड़ वगैरह की हेल्प से, ये जो रबड़ वगैरह दिख रहा है ना आपको, ये इसकी हेल्प से मैंने जस्ट इसको फिक्स अप करवाया ताकि जो फिक्स हो जाए, क्योंकि मैं फालतू इंश्योरेंस नहीं क्लेम करना चाहता था और ना ही मैं चाहता था कि मतलब मैं किसी लफड़े में पड़ूँ, फालतू के नाटक हों, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया कि मैंने बोला कि एक देसी जुगाड़ फिटअप करवा ले ताकि क्या हो ना कि बाद में प्रॉब्लम ना हो, मतलब अपना काम जब तक चल रहा है तो उस चीज़ को चलाना चाहिए, क्यों हम इंश्योरेंस क्लेम करें। तो अभी तक तो मेरा काम चल गया। अब क्या हो गया है कि जिसका जो लॉक है ये टूट गया है। आपको मैं लॉक दिखाता हूँ, ये देखिए, ये है इसका, ये, ये आपको दिख रहा है, ये इसका लॉक है और ये टूट गया था। और आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, ये चारों के चारों टूटे हुए थे, मतलब सिर्फ इसमें लगा हुआ है और ये इसमें लगा हुआ था। तो और इसी में ही ये रबड़ लगी हुई थी, इसी में ये रबड़ लगी हुई थी और बाकी सिर्फ रबड़ के थ्रू ही, मतलब बाकी में भी रबड़ थी, इसमें रबड़ थी, सिर्फ इसमें और इसमें रबड़ थी। ये तो रबड़ के थ्रू लगाना पड़ा था ताकि फिक्स हो जाए ये वाला, लेकिन सिर्फ इसी में बस लॉक था और बस ये लॉक के थ्रू ऐसे मेरा लगा हुआ था इस ब्रैकेट में। तो अब क्या करवाना पड़ेगा, तो अब बेसिकली क्या होता है कि ये जो क्रोम गार्निश है काफ़ी ज़्यादा महंगी आती है, जो क्रोम की पट्टी है ना ये काफ़ी ज़्यादा महंगी आती है। मेरे को लगता है कि ये, अम, तीन सौ चार सौ तक की तो आ ही जाती होगी आराम से, ये तीन सौ चार सौ तक की आती होगी। तो मैं सोच रहा हूँ कि इसको चेंज ना करवाने से अच्छा मैं दोनों अपनी गाड़ी के दोनों के साइड पैनल्स को, कि क्या है, क्योंकि मेरे उस साइड का भी जो ये क्रोम गार्निश है वो भी उसी प्रकार का, उसी कंडीशन का है, मतलब वही वो भी ख़राब है टोटल ऑल। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, इसको चेंज करवाने से अच्छा है कि मैं दोनों पैनल्स को डिस्ट्रॉय करवा के नए पैनल्स इसमें इंस्टॉल करवा दूँ। अब नए पैनल्स इंस्टॉल करवाने के पीछे भी रीज़न है। देखिए, मैं ऐस, मैं ऐसी कोई काम, मैं तो ऐसी गाड़ी लेके घूम लूँ, मेरे को कोई दिक्कत नहीं, मेरे को किसको दिखाना है, कोई मतलब नहीं भाई, मैं तो ऐसी गाड़ी लगा के घूम लूँ, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन समस्या क्या है, पहली चीज़ तो अच्छी नहीं दिख रही है, और दूसरी जब चीज़ अपने पास है तो मैं इसका क्यों ना इस्तेमाल कर रहा हूँ। देखता हूँ जाके अगर यही चीज़ इसमें लग रही है तो इसको फिक्स करवा देंगे, लेकिन अगर ये चीज़, ये अपना पुराना क्रोम गार्निश इसमें फिक्स नहीं हो रहा है तब तो फिर पैनल्स को डिस्ट्रॉय करेंगे। एंड ये जो मेरी गाड़ी में आप स्क्रैचेस देख रहे हैं, ये देखिए, ये जो स्क्रैच वगैरह आप देख रहे हैं ना गाड़ी में, तो इससे क्या होगा कि स्क्रैच वगैरह की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी और जो ये स्क्रैच वगैरह दिख रहा है ये सब चीज़ निकल जाएगी। और इस साइड का भी जो क्रोम है ये भी बहुत ज़्यादा साउंड करता है, ये तो एकदम फिक्स है, अभी इतना इतना नहीं हिल रहा है, इतना फिक्स आवाज़ नहीं कर रहा है। लेकिन ये साइड का भी जो पैनल है और इस साइड में भी आप देख सकते हैं ये जो खरोच वगैरह आई है ना, तो ये सारी खरोच वगैरह भी हट जाएगी अगर मैं इन साइड पैनल्स को निकलवा दूँ। लेकिन फिर वही मैं सोचता हूँ कि अगर वो चीज़ फिक्स हो जाएगी अपनी तो इसको फिक्स करवा देंगे, अनलेस एंड अनटिल जब तक मेरा काम चल रहा है तब तक मैं चलाऊँगा, अगर नहीं काम चलेगा तो मैं दोनों पैनल्स का चेंज करवाने की मैं सोच रहा हूँ। और फिर वहाँ देखते हैं चल के कि क्या पैसा कितना लगना है, कितना नहीं लग रहा है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। मतलब टोटल ऑल आपको एक्सपीरियंस बताऊँगा मैं अपना कि मैंने शुरू से लेकर एंड तक मैंने क्या किया, मैंने क्या क्या करवाया, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगे, क्या क्या प्रोसीजर फॉलो होता है, कि बाहर से कोई लोग आते हैं चेक करने के लिए, बाहर से कुछ होता है इंश्योरेंस क्लेम करने में, कैसे कैसे इंश्योरेंस क्लेम किया जाता है, मैं सारी चीज़ें ए टू जेड आपके साथ शेयर करूँगा। Thank you so much for watching, love you all guys, bye, take care.